castor oil जिसको हिंदी में अरंडी का तेल कहते हैं, इसको लगाने से बाल बढ़ते हैं। ट्रू और फॉल्स? It's false. जी हाँ, अरंडी के तेल से आपके बाल नहीं बढ़ते, लेकिन अरंडी के तेल के अंदर एक ऐसा नेचुरल अमाइनो एसिड होता है जिसको राइसिनोलिक एसिड कहा जाता है, जो कि एक नेचुरल मोलिएंट होता है। मोलिएंट हम प्रिपेयर करते हैं aloe vera gel, essential oil, coconut oil, इन सबको मिक्स करके, ताकि आपके बालों में वो कंडीशनिंग आ सके, मॉइस्चर आ सके और वो बेहतरीन ग्रोथ पा ले। लेकिन इस एसिड में ये नेचुरली होता है, इसीलिए आसान हो जाता है हमारा काम अपने बालों को बढ़ाने के लिए, डेंसर करने के लिए, चोटी को मोटा करने के लिए, बन को थोड़ा सा बड़ा करने के लिए। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने के लिए आई हूँ कि इसी मैजिकल castor oil का इस्तेमाल आप अपने बालों को ग्रो करने के लिए, डेंसर करने के लिए किस प्रकार से कर सकते हैं। आइए जानते हैं क्या-क्या मैजिकल वेज हो सकते हैं।
Before starting the video, do subscribe to my channel and hit the bell icon. अब मैं वीडियोस अपलोड करूंगी तो आपको पता तो होना चाहिए ना, सो प्लीज़ जल्दी से कर दीजिए।
Hello to my beautiful people present over here, welcome back to the channel. आशा करती हूँ कि मेरा परिवार खुश है, स्वस्थ है और अपना बहुत सारा ख्याल रख रहा है। आज के वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करने के लिए आई हूँ कि castor oil, जिसको हम अरंडी के तेल के नाम से जानते हैं, इसका सही तरीके का इस्तेमाल आप अपने बालों को ग्रो करने के लिए, डेंसिटी बढ़ाने के लिए कैसे कर सकते हैं। अगर आप इसको टिपिकली पढ़ें कि क्या castor oil से बाल लंबे होते हैं, तो इसका आंसर होता है जी नहीं। क्या रोटी खाने से हाइट बढ़ती है? क्या सिर्फ सब्जी खाने से हाइट बढ़ती है? जी नहीं, ये सिर्फ फ्यूल होते हैं जो कि आपकी मशीन के अंदर जाके अब आपकी मशीन इसको कैसे प्रोसेस करती है इस पर निर्भर करता है। इसीलिए मैं आपको हमेशा कहती हूँ कि अच्छे थॉट्स रखिए। जब भी आप रेमेडी का इस्तेमाल करते हैं आपको उसके लिए पॉजिटिव होना बहुत अनिवार्य है, वरना ये चीज़ें अपना रिजल्ट आपको नहीं दिखाती हैं। इसीलिए जब भी किसी रेमेडी को आप स्टार्ट करने वाले हैं, पहले उसके बारे में अच्छे से पढ़िए, उसके प्रॉज, उसके कॉन्स, क्या अच्छा हो सकता है, क्या बुरा हो सकता है, ऑल द एस्पेक्ट्स जो उसके आसपास के हैं उनको जान लीजिए। फिर अपनी बॉडी तो आप अच्छे से पहचानते ही हैं कि किस चीज़ के लिए रिएक्ट करती है, किस चीज़ के लिए कैसे रहती है, और उसके बाद आप अपना स्किन केयर या हेयर केयर रिजीम सेटअप कीजिए। ठीक है, तो अरंडी का तेल एक काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मोलिएंट होता है। मोलिएंट वो पदार्थ होता है जो मॉइस्चर देता है, जो एक नेचुरल शाइन आपकी स्किन को और बालों को देता है। castor oil का इस्तेमाल बहुत मुश्किल हो जाता है गर्मियों में, क्योंकि इतनी गर्मी लगती है, इतना थिक ऑयल होता है, लिटरली ये शहद को मात दे सकता है, इतना थिक ही ऑयल होता है। इसीलिए इसका डायरेक्ट एप्लीकेशन बहुत मुश्किल हो जाता है। तो क्या करना चाहिए, अगर आप अपने बालों को बहुत स्ट्रॉन्ग कंडीशनिंग देना चाहते हैं तो आप castor oil को डबल बॉयलर मेथड से या फिर अवन में 10 सेकेंड्स के लिए घुमा सकते हैं। ये हल्का सा लूज हो जाएगा और उसके बाद आप इसका एप्लीकेशन सिर्फ अपने रूट्स पर कर सकते हैं, सिर्फ रूट्स पर।
अगर आप चाहते हैं कि आप लेंथ पर भी इसका एप्लीकेशन करें तो आपको इसमें कैरियर ऑयल डालना ही पड़ेगा। कैरियर ऑयल क्या होता है? कैरियर ऑयल एक सपोर्टिव ऑयल होता है जो हम ऐसे थिक ऑयल्स के साथ ऐड करते हैं ताकि उनका एप्लीकेशन और उनका एब्जॉर्प्शन थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग हो सके, बहुत ही आसानी से हो सके, ज़्यादा मुश्किल ना हो। तो यहाँ पर आप ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप सभी जानते हैं ऑलिव ऑयल इतना स्ट्रॉन्ग पेनिट्रेटर होता है ना कि वो अंदर की सतहों तक चला जाता है। तो आप ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं, आप coconut oil का इस्तेमाल कर सकते हैं, आप आमंड ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं, आप आर्गन ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सभी nuts and seeds and fruit based oils का इस्तेमाल आप एज अ कैरियर ऑयल यहाँ पर कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपको इससे बहुत अच्छी कंडीशनिंग मिले तो सिंपली इसको अपने रूट्स पर डिपॉजिट कर दीजिए, हल्का हल्का कैरियर ऑयल के साथ अपनी लेंस पर लगा दीजिए और उसके बाद एक टाल से लपेट कर रख दीजिए। ऐसी कंडीशनिंग आपको हेयर स्पा से भी नहीं मिल सकती, ये मैं आपको चैलेंज कर सकती हूँ। ये आपको रेगुलर इस्तेमाल नहीं करना है। अगर आप हफ्ते में एक बार भी इसको कर लेते हैं पूरी सर्दियाँ, तो नेक्स्ट सीजन में आकर लिख दीजिएगा कि हमारे बालों में कुछ नहीं हुआ। आप लिख ही नहीं सकते क्योंकि ये आपके बालों को वो बाउंस दे देता है, वो नेचुरल शाइन देता है, ग्रोथ की कंडीशंस देता है कि आपके बाल सक्षम हो जाते हैं खुद को हेल्दी वे में ग्रो करने के लिए। तो ये तो हो गया एक तरीका जब आप इसको डायरेक्टली इस्तेमाल करते हैं अपनी रूट्स के लिए, लेकिन प्लीज़ ये बहुत थिक होता है, कई बार एप्लीकेशन के दौरान ही चढ़ जाते हैं, इसलिए मसाज मत कीजिए, जस्ट लीजिए और रूट्स पर डिपॉजिट कीजिए। I hope you have understood. दूसरा तरीका है कैरियर ऑयल के साथ मिक्स करके। अब हम नहीं कर सकते, जड़ें टूट जाएंगी, अब जो भी हो सकता है, तो आप लोग पहले ही जितना castor oil ले रहे हैं उतना ही कैरियर ऑयल ऐड कर दीजिए और इसको अच्छे से मिक्स करके ये हल्का सा लूज हो जाएगा और फिर आप इसका एप्लीकेशन कर लीजिए। बहुत ही बढ़िया है, कोई तामझाम नहीं है, किसी भी तरह की स्ट्रेस नहीं है। जैसे आप नॉर्मल ऑयलिंग अपने बालों में करते हैं ठीक उसी प्रकार से आप इस एप्लीकेशन को करेंगे। आप इसको अपनी रूट्स पर लगाएंगे, अपनी लेंस पर लगाएंगे और पहले वॉश में आप देख सकते हैं कि आपके बालों में आपको विजिबल चेंजेस दिख रहे हैं, क्योंकि वो जो फ्रिज आ जाता है, ये इतना थिक ऑयल है कि आपके क्यूटिकल्स को एकदम डिफाइन कर देता है, डिसिप्लिन कर देता है कि कैसे उनको रहना चाहिए। तो castor oil को आप एज इट इज भी लगा सकते हैं और कैरियर ऑयल के साथ भी लगा सकते हैं, ईदर वे इज फाइन। तीसरा तरीका उन लोगों के लिए है जिन्होंने castor oil यानी कि अरंडी के तेल का इस्तेमाल पहले कर रखा है या फिर किसी hair growth एलिमेंट के लिए अपने बालों को कंफर्टेबल कर रखा है, यानी कि अगर आपने onion juice, ginger juice, curry leaves का जूस, इनका एप्लीकेशन अपने बालों में पहले कर रखा है तो ये एप्लीकेशन आपके लिए काफ़ी कंफर्टेबल है और बहुत जल्दी रिजल्ट्स आपको दे सकता है। लेकिन अगर आपको ऐसे जन हैं जिन्होंने इसका इस्तेमाल नहीं किया है तो I would say कि या तो आप पैच टेस्ट ले लीजिए बनाने के बाद कुछ दिनों के लिए और फिर इसका पूरे बालों में एप्लीकेशन कीजिए, या फिर इन चीज़ों के लिए अपने बालों को पहले कंफर्टेबल कर लीजिए, उसके बाद इसको ट्राई कीजिए। इस प्रकार के एप्लीकेशन के लिए एक बोल में आपको लेना है castor oil, जितना भी आपकी लेंथ के हिसाब से या आपके स्कैल्प के एप्लीकेशन के लिए आपको चाहिए। अगर आप एक चम्मच castor oil यहाँ पर ले रहे हैं तो यहाँ पर आपको उतना ही hair growth एलिमेंट लेना है, यानी कि अनियन जूस, या फिर आप ले सकते हैं गार्लिक जूस, या आप ले सकते हैं जिंजर यानी अदरक का जूस, या फिर आप ले सकते हैं करी लीव्स का जूस। सिर्फ जूस आपको लेना है। अच्छे से इसको मिक्स करना है, गर्म करने की आवश्यकता नहीं है। जब आप इसको अच्छे से मिक्स करेंगे तो एक सफ़ेद रंग का सोल्यूशन बन जाएगा जेल की तरह। अगेन इसका एप्लीकेशन मसाज करके नहीं हो सकता, सिर्फ आपको लेना है और अपनी रूट्स पर डिपॉजिट करना है, that's it. अगर बच जाता है, आपने ज़्यादा बना लिया है, तो अपने जो बालों के टिप्स हैं वहां पर भी आप इसको लगा सकते हैं ताकि वो भी कंडीशन हो सके। और उसके बाद आप इसको अपने बालों में रहने देंगे फॉर अप्रॉक्सीमेटली टू आवर्स, दो घंटे के लिए इसको रहने दीजिए, वो मोलिएंट को काम करने दीजिए और उसके बाद जैसे आप हेड वॉश करते हैं वैसे कर लीजिए। Very simple and very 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 effective. इससे आप देखेंगे कि आपके बस दो या तीन एप्लीकेशन में ही आपको बेबी हेयर का you know growth दिखने लगेगी and you are going to be really confident. चौथा तरीका है एक hair growth पोशन आप castor oil से बना सकते हैं। जी हाँ, ये काफ़ी थिक ऑयल होता है, इसीलिए आपको इसमें कैरियर ऑयल भी लेना पड़ेगा और इसमें आपको लेना पड़ेगा एक hair growth essential oil, यानी कि आप रोजमेरी एसेंशियल ऑयल या फिर होहोबा एसेंशियल ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर जिसके लिए आप कंफर्टेबल हैं, जो आपने इस्तेमाल किया है, आपको लगता है कि नहीं ये मेरे लिए बहुत अच्छा काम करता है, तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक ड्रॉपर में आप ले लीजिए one part of castor oil. अब आप कितना प्रिपेयर कर रहे हैं उसके हिसाब से आप रेशो ऊपर नीचे कर सकते हैं, एब्सोल्युटली नो वरीज। और जितना आपने castor oil लिया है उतना ही आपको लेना है कैरियर ऑयल। मैं सजेस्ट करूंगी कि आप यहाँ पर ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल करें, क्योंकि ऑलिव ऑयल की प्रॉपर्टी होती है कि वो कई सतह डाउन जा सकता है और castor oil को वहां तक लेकर जा सकता है जहां पर हम काम कराना चाहते हैं, यानी कि रूट्स पर। तो यहाँ पर आप कुछ भी ले सकते हैं, आप आर्गन ऑयल ले सकते हैं, ऑलिव ऑयल ले सकते हैं, coconut oil ले सकते हैं, बादाम का तेल ले सकते हैं। आप जिस चीज़ के लिए कंफर्टेबल हैं वो आप ले सकते हैं। ऑलिव ऑयल को हिंदी में जैतून का तेल कहा जाता है, जिसके लिए आप कंफर्टेबल हैं वो आप ले सकते हैं। मैंने यहाँ जितनी चीज़ों का नाम लिया है उन सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, उनके जिनको मैंने ट्राई किया है और मैं उनके लिए कंफर्टेबल हूँ। दोनों ही चीज़ों को ड्रॉपर में ले लेने के बाद आपको इसमें लेना है एसेंशियल ऑयल, जिसके लिए भी आप कंफर्टेबल हैं। अगर आप Hair Growth देख रहे हैं या hair fall को रिस्ट्रिक्ट करना चाहते हैं तो रोजमेरी एसेंशियल ऑयल से बढ़कर तो कुछ है ही नहीं। मैंने आपको बताया है कि मिनॉक्सिडिल को इसने बीट किया हुआ है Hair Growth के मामले में, तो आप यहाँ पर रोजमेरी एसेंशियल ऑयल ले सकते हैं। अगर आपने अप्रॉक्सीमेटली दस दस एम एल दोनों के लिए हैं तो आप यहाँ पर दस ड्रॉप्स ऑफ एसेंशियल ऑयल लेंगे, इससे ज़्यादा मत कीजिएगा, कम भले ही आप कर सकते हैं। अच्छे से इसको शेक करके या डबल बॉयलर मेथड से आराम से अच्छे से इन्फ्यूज़ करके और आपका hair growth पोशन बनकर रेडी हो चुका है। इसका एप्लीकेशन आप सर धोने से पहले ही करेंगे। castor oil जहां भी इस्तेमाल होगा वो हमेशा हेड वॉश से पहले होगा, बाद में नहीं हो सकता, because it is very thick और फिर आप परेशान हो जाएंगे कि अरे बाल तो धुले ही नहीं या what ever it is, कि you know चिपचिपे लग रहे हैं, चंपू लग रहे हैं।
तो इसीलिए आप इसको हेड वॉश से पहले इस्तेमाल कीजिए। दो घंटे तक अगर कैस्टर ऑयल से बेस्ड कोई भी रेमेडी आपके बालों में रहेगी तो वो आपको बेहतर रिजल्ट्स देगी एज कंपेयर टू आधे घंटा या पैंतालीस मिनट जो आप रखते हैं। तो बेहतर तरीका है कि दो घंटे के लिए आप रखें और उसके बाद हेड वॉश कर दें। जो लोग इसके लिए कंफर्टेबल हैं वो ओवरनाइट भी रख सकते हैं, एब्सोल्युटली नो वरीज। और इसका एप्लीकेशन जस्ट फ्यू ड्रॉप्स अलग-अलग जगह पे अपने बालों में आप लगा सकते हैं। जस्ट हल्का हल्का प्रेस कीजिए, मसाज करने की कोशिश मत कीजिए क्योंकि ये बहुत थिक होता है, बालों को लेकर ही यू नो इधर उधर हो जाएगा। तो मसाज नहीं करना है, just place it on your roots और उसके बाद हल्का हल्का प्रेस करके जस्ट लेट इट बी। आप एक चीज़ और कर सकते हैं, आप बिना तेल लगे हुए बालों में अच्छे से पहले मसाज कर लीजिए, ब्लड का सर्कुलेशन बुला लीजिए और उसके बाद एक एक ड्रॉप आप अलग-अलग जगह पर इस पोर्शन की रख दीजिए and you are good to go. आप कुछ ही समय में देखेंगे कि आपके बालों में बहुत सुंदर विजिबल चेंज आ रहा है, आपके बालों में बहुत सुंदर सा टेम्ड एक डिसिप्लिन दिख रहा है जो आपको अदरवाइज नहीं दिख रहा था। आपके बालों में बेबी हेयर की ग्रोथ आपको दिखेगी। आपकी चोटी में शायद इनिशियली, क्योंकि बाल थोड़े-थोड़े करके बढ़ते हैं, एकदम से नहीं चेंज हो सकती आपकी चोटी की मोटी हो गई है, तो ग्रेजुअल चेंजेस दिखेंगे। And I am pretty sure कि अगर आप डिसिप्लिन रहते हैं, रेगुलर रहते हैं, जैसा कहा है एग्जैक्टली इसको एज ए रिजीम की तरह फॉलो करते हैं, तो जो रिजल्ट्स आप अपने बालों के लिए देखना चाहते हैं वो आपको डेफिनेटली दिखेंगे। Be regular, be disciplined, I assure you moti choti and अ बड़ा बन। तो हमेशा की तरह आशा करती हूँ कि मेरे परिवार ने इस प्रस्तुति को भी इंजॉय किया होगा, कुछ समझा होगा, कुछ बेनिफिशियल अपने लिए पिक किया होगा और अपने लिए इसको डेफिनेटली ट्राई करेंगे। जब भी आप ट्राई करें तो वापस आप आकर आपका एक्सपीरियंस, आपके रिजल्ट्स हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मेरा पूरा परिवार यहाँ पर वापस आता है चेकआउट करने के लिए कि किस किस ने ट्राई किया, किस किस को रिजल्ट्स मिले, ये उनको कॉन्फिडेंस देता है। तो मेरे परिवार का कॉन्फिडेंस अवश्य बनिए। अगर नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा, पुराने हैं तो लाइक किए बिना तो आप डेफिनेटली नहीं जाएंगे। और अगर आपके परिवार में, फ्रेंड सर्कल में किसी को इस वीडियो की आवश्यकता है तो उनके साथ अवश्य शेयर कीजिए। मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में with something magical for your hair, skin and health. तब तक के लिए Preity Prerna के सभी चैनल से जुड़े रहिए और अपना प्यार और आशीर्वाद मेरे साथ भेजते रहिए। Thank you so very much.